बोलिए मडम पुलिस ने कुछ नहीं किया पुलिस एमेले सब उससे बहुत डरते हैं वकिल साहूं किसी ने कुछ नहीं किया मैं करूँ अलाइए फाइल दीजिए उन्हें तो मैं घसीट देवे कोट लेकर जाऊंगा नाम क्या है उसका मसूत पहलवान है उसका नाम ये लो अपनी फाइल देखो बेहन मसूत के खिलाफ मैं ही क्या शेयर में कोई केस नहीं लड़ेगा मुझे माफ कर दीजिए हम बहुत उम्मीदे लेकर आये थे देखिए मैं कुछ अर्या प्लीज भाई साम मेरे शोहर को बचा लीजिए एक ऐसा वकील है उटो बेन तुम्हारी मदद सिर्फ श्रीपती ही कर सकता है कोज जाना उसे पसंद नहीं बहज करना उसकी आदत नहीं पर वही आपकी मदद कर सकता है अदालत के अंदर जाकर उसने आज तक एक भी केस नहीं जीता है पर अदालत के बाहर कभी हारा नहीं और इसकी वजा है उसका बेटा, जिसके नाम से तहशत भी कापती है जहाँ पर इंसाफ दम तोड़ देता है, वहीं से उसका न्याय जिम लेता है वो अदालत के फैसले के लिए नहीं रुखता सीधा सजा देता है एक बार उसने केस अपने हाथ में ले लिया फिर सामने सी एम हो पी एम हो आएस आएस हो कानून तोड़ने वाले की कमर तोड़के उन्हें अपाइच कर देता है समाज का रख्वाना है वो खबराने की कोई ज़रूवत नहीं मेरे बेटे की एंट्री मतलब एंट बढ़माशों को डिसेंट्री कौन है रदू कर दो कर दो पाले पाले कम एब डदों पाले करें एक जो ना खतम अहां, अरे बाबरे, गए काम से, अब इनका क्या होगा? आक प्रियंदाः है इत वह एक ऐससे दिल में अर्थ क खुफ पिल्क नहीं है बहुत है कि हर ऑफ है क्युए हां हाँ कि तू मुझे मार रहा है जानता है मेरा नाम क्या है तेरा जो भी नाम क्या दू खुद को बचा पाया क्या खुद को पिटने से रोख पाया तूने जो पाप किये है उसका बिल तुझे ही भरना होगा दर्द और जखम नाम या बैग्राउंड के मोहताज नहीं होते हर नाइंसाफी का मूतोर जवाब दूँगा और जो कानून तोड़ेगा उसे तो मैं कुछ नहीं होगी तो तुम कहा मुझे बताओ उसे कुछ हो सकता है क्या चांचू जय प्रकाश तुमने अपने लोगों का भला करने के लिए और गाओं में विकास के काम शुरू करने के लिए नौकरी से वॉलेंटरी रेटाइर्मेंट लिया, I am so proud of you. कैसे आना हुआ? उमा पती, मेरा जो अनभव है मैं पूरे गाहों को उसका लाब देना चाहता हूँ पराय दिन हो रहे कतल को रोकना मुश्किल हो रहा है मुझे उमीद है CS होने के नाते तुम मेरी मदद जरूर करोगे क्या कहा? कतल? कौन करवा रहा है? विक्रम धानुश कल उसने इनके पिता को मार दिया पता नहीं ये खून खराबा आखिर कब रुकेगा? आखिर उसकी प्रॉब्लम क्या है? इसे देखिए यहां हरे रंग में ये खेती की जमीन है हजार परिवारों के लिए जीवन का आधार है लेकिन वो लोग oil refineries के लिए यहां pipeline बिछाना चाते हैं oil companies से करोणों रुपे advance में ले चुके हैं और खेती की जमीन खरीदना चाते हैं किसान अपनी थोड़ी जमीन sacrifice करने को तयार हैं development हो तो कोई problem नहीं road, hospital, school, airport बना, कुछ भी ऐसे कामों से काओं का विकास होता है आने वाली पीडियों को उससे फाइदा होगा वो तो अपने घर छोड़ने को तयार है पर हाँ विकास का का काम होना चाहिए लोग अपनी जमीन उन कंपनी को क्यों दे जो सिर्फ अपना फाइदा देख रही है अगर हमने उनकी बात मानी तो गाओं की मिटी वहां का हवा पानी सब कुछ प्रदूशित हो जाएगा दुख की बात तो यह है कि CM का बेटा इंसब प्राइवेट ओयल कंपनीज का हिमायती बना बैठा है बस इसी वज़े से कोई हमारी मदद नहीं करना चाहता इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता मेरी राय मानों तो असादमी से दूर रहो तुम्हें लगता है CM की वज़े से लोग चुप है ऐसा नहीं है असली पावर CM के बेटे में है और तो और तुम यहां पर आये हो इसकी जानकारी उस तक पहुंच चुकी होगी वो किंग नहीं किंग मेकर है खेर चिंता मत करो मुझसे जो होगा मैं करूँ पब्लीक की नहीं अपने बारे में सोचो वैसे अपनी बेटी के बारे में कुछ सोचा है तुमने बिन मा की बच्ची है उसकी जिम्यदारी अब तुम पर ही है बस कोई अच्छा लड़का मिल जाए ठीक है मेरे साथ तुम घर चलो माफ कीजे अभी इनके साथ आया हूँ फिर कभी आऊंगा और बताईए भावी कैसी है ओ मरेश कहां छुपा में ठैरे तु कल मुही मोटी भैस इसके दिमाग और शरीर दोनों की चर्बी उतार दूँगी ओ देरी अलाद तु यहाँ है दादी सासू क्या बना रही हो दिखता नहीं नास्ता बना रही हो नाश्ता बदारी हो फोड़ा सांबर भी डालो ना जहर भी डालो अताकि तुझसे भी चुटकारा मिल जाए कुछ भी कहो सांबर का जवाब भी सांबर इस दे किंग और तू चुड़े लो की क्वेन गुलाब की कली मैं ओफिस जा रहा हूँ अरे ओ हड्डे हराम लड़की देखने गया था तो आप पे काला पट्टा बानके गया था कलर और वजन देखके फिसल गया होगा जो इस आठे की बोरी को हमारी गर्दन पे रख दिया आपकी तकदीर तो अच्छी है मेरी तो गई गुजरी है मैंने इक शर्त रखी थी कि ससुडाल में खडूस दादी नहीं चाहिए पर जब मैं यहां आए और मैंने आपको देखा तो मैंने का में शादी नहीं करूंगी इतना नाक लगा रही थी तो क्यों कि शादी इन्होंने जूट बोला ना क्या जूट बोला रहे इन्होंने मुझस से कहा आप सिक्स मंट्स में तपक जाएगी पर यह देखो नौ साल हो गए मेरे मरने की रहा देख रहा है देसी की खाया है मैने मेरे बेटी को किसी की वासर ना लगे सारी पूरे ना लगे दादी भले यह बाहर से लड़ाई जगड़ा करके आये पर नजर तो ऐसे उतारती है जैसे जंक जीतके आया हो धीरे बोल नहीं तो वो कद्दू उठाके तेरे सर पे फोड़ देगी गनेश मेरे बड़े बेटी की उलाद है लेकिन ये दोनों इसे अपना बेटा मानते हैं इसके प्यार में कमीना रह जाए इसलिए अपनी उलाद नहीं होने दी बापे बापा एक बात बताओ एक आम वकील अदालत में केस लड़ता है और अपने क्लाइंट को नया दिलवाता है पर तुम केस तो ले लेते हो लेकिन अदालत में केस न लड़के बाहर इससे लड़वाकर नया दिला वो केस थोड़ा हटके था कल तुमने एक कॉंट्रेक्टर को मारा उसना जमीन पर कबजा किया था वो कोई मामूली आदमी नहीं है ये ले बेटा बाहर मेरी सब सुनते हैं लेकिन घर में कोई सुनता ही नहीं है मीठा खिला रही हो मोटा हो जाएगा आप होगे ये थोड़ी नहोगा लड़ाई करके आया है न प्टी लेना क्या हुआ जी क्या हुआ जी क्या बताओं क्या हुआ इसे ईस बनने को कहा तो मना कर दिया फिर चीए करने को कहा तो कहनी लगा भाहि कातों में मुझे को इंट्रेस्ट नहीं है फिर मैंने कहा लॉय कर ले भाहिया तो वह भी ढख से नहीं कर पाया डिकरी तो मिल गयी न 更धिया अचला तेर स सी, माल लिया नमस्ते तुझे हीबुरु भाशा में कहूं नमस्ते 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 अरे पद्बा आगी चल सांबर खिला दो चल बिल्कुल सही समय पर आयों दस सालों से यह तमाशा फ्री ओफ चार्ज देख रहे हो 25 साल तक गधे को चने खिलाओ तो भी ओगोड़ा नहीं बन प बना दे तब तक सिर्फ गंदगी ही करेगा गूगल बाबा का सोतेला चेला हूं इसलिए सब की खबर रखता हूं सच की डकार आपने आप निकल आती है यू कंटिन्यू इसे कोई फरक नहीं पड़ता सर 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 प्लीज इसे नाकारा मत कहिए इसे बुरा लगेगा खासकर देखा इसने उसी वक्त सिग्रेट नीचे फैक दी और फिल्मी स्टाइल से सिग्रेट को पैर से बुझा दिया मेरे गार्डन से तुलसी के पत्से तोड़कर बकरी की तरह चबाने लगा फिर आपके सामने पहुंचा बद्बू को छुपाने के लिए सर इसने तुलसी आपका बेटा इशारव में बात समझाना जानता है जोक समारना छोड़ो अंकल से कुछ सीखो सॉरी सर मैं उत्रा भी बहान नहीं हूं मुझे उटी में इक इंपॉर्टन काम है मुझे वहां सर्वे करना है भैसो की रिपोर्ट बनानी है मेरी वाइफ को लाया हूं प्लीज तो वह घर पर रहे या बाहर तू उसके लिए अपनी जवानी क्यों बर्बाद कर रही है इधर कानला वह पकावा आप कभी भी टपक सकता है किसी और को क्यों ने ढूंटी इज़त का फालूदा ऐसा मात बोल मेरे पती परमेश्वर है ए बागल है क्या मैं कॉन से क्या रही इगर से पाहर है सत्याम नाज ओवी गुदर चाहेगी हो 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 हो